Hi everyone, welcome back to my channel Biosteady. Guys कैसे हैं आप लोग? I hope you all are fine. आज मैं कुछ students का नाम लेने वाली हूं जो मेरे channel पे स्टार्टिंग से जुड़े हुए हैं, इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं और अपना फीडबैक टाइम टू टाइम मेरे साथ शेयर कर रहे हैं। उनका नाम है first is Kiran Mehta, second is Monika Yadav and third is Payal Yadav. Guys ऐसे ही आप लोग भी इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, Biosteady channel के साथ में जुड़ें। गाइज आज हम पढ़ने वाले हैं लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन। लिंकेज का आप लोगों को पता है, एक्सेप्शन है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट, जो कि मैं पहले करा चुकी हूँ, आप लोग जाके देखें। लिंकेज को पढ़ने से पहले कुछ बातें जानना बहुत ज़रूरी है। देखें थॉमस हंट मॉर्गन, पिक में आप देख पा रहे होंगे, इनको आप देखें, इन्होंने क्या किया, इन्होंने फॉलो किया सुटन एंड बोवरी की क्रोमोसोमल थियरी ऑफ inheritance को। उसके बाद में उन्होंने क्या निकाला, उन्होंने आगे क्रॉसिंग करवा के देखी, वो मैं आगे समझाने वाली हूँ। इनको बोला जाता है father of experimental genetics. Experimental genetics के फादर हैं ये। अब देखो लिंकेज क्या होती है। लिंक का मतलब क्या होता है, जुड़ा होना, कंबाइन होना, ठीक है। लिंकेज का मतलब क्या होगा, genes which are linked together are always inherit together. जो जीन्स लिंक्ड होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं, वो ऑलवेज करेक्टर्स पास होते हैं तो वो भी पास हो जाती हैं from one generation to another generation. इसको ऐसे समझो, ये जीन्स हैं, ये साथ में जुड़ी हुई हैं, अब इनको ट्रांसफ़र करना है, करेक्टर्स को ट्रांसफ़र होना है from one generation to another generation. अब जो ये जीन्स हैं, जीन्स के ऊपर आप लोगों को पता है क्या होता है, जीन्स में इंफॉर्मेशन होती है, इंफॉर्मेशन पास होती है, उनसे करेक्टर्स बनते हैं। तो ये करेक्टर्स पास हो जाएंगे एफ वन से एफ टू में। जो पास पास जुड़ी हुई जीन्स होंगी वो ऑलवेज इनहेरिट टुगेदर, ऑलवेज जो है वो एक साथ पास होंगी आगे जनरेशन्स में, ठीक है। रिकॉम्बिनेशन का मतलब क्या होता है, recombination is re means again, combination means वापस से कॉम्बिनेशन बनाना। इसका मतलब है नए कॉम्बिनेशंस बनाना, ठीक है। जेनेटिक मटेरियल एक्सचेंज होता है, उससे नए कॉम्बिनेशंस बनते हैं, उनको रिकॉम्बिनेशन बोला जाता है। अब देखो मॉर्गन्स के एक्सपेरिमेंट का क्या है, मतलब क्या उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने क्या किया, वर्क किया ऑन ड्रोसोफिला मिलानोगैस्टर। ड्रोसोफिला मिलानोगैस्टर क्या है, फ्रूट फ्लाइज हैं। उन्होंने फ्रूट फ्लाइज पे एक्सपेरिमेंट किया।
उन्होंने एक्सप्लेन किया the process of sexual reproduction produce variations. उन्होंने क्या बोला कि सेक्सुअल जब रिप्रोडक्शन चलता है, सेक्सुअली रिप्रोड्यूस होने वाली प्रोजेनी है उसके अंदर variations देखने को मिलती हैं। उन्होंने अपने एक्सपेरिमेंट में ये बताया। इस बात को अच्छे से समझो। देखो, मेल पेरेंट फीमेल पेरेंट, मैं लिखती हूँ यहाँ पे मेल पेरेंट फीमेल पेरेंट, ये प्रोड्यूस करेंगे, पहले इनके गैमीट्स बनेंगे, गैमीट्स बनेंगे, उसके बाद में ये फ्यूज करेंगे, फ्यूज होने के बाद में प्रोजेनी बनेगी, प्रोजेनी, ये प्रोजेनी वेरिएशन शो करेगी। जैसे मदर है फादर है बिल्कुल वैसी प्रोजेनी सेम नहीं मिलेगी, कुछ करेक्टर्स जो हैं वो डिफरेंट मिलेंगे इसमें। तो ये क्या शो करेगी, ये वेरिएशन शो करेगी। सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने वाली जितने भी स्पीशीज़ हैं वो वेरिएशंस को प्रोड्यूस करती हैं, राइट। अब देखो ऐसे क्या रीजंस थे जो मैन, जो मेंडल्स नहीं, टी एच मॉर्गन ने अपने एक्सपेरिमेंट में फ्रूट फ्लाइज को ही चूज किया। क्या रीजंस हैं? It could be cultivated easily on synthetic medium in labs. Sugar medium आप दो, शुगर मीडियम से ये स-, आसानी से कल्टीवेट हो सकती हैं, आसानी से बहुत सारी ये अमाउंट में प्रोड्यूस की जा सकती हैं। Exhibit a short life span, इनका लाइफ स्पैन बहुत छोटा होता है, 2 वीक्स का इनका लाइफ स्पैन होता है। Third is a single mating could generate multiple progenies, एक सिंगल मेटिंग से बहुत सारी प्रोजेनीज बन सकती हैं, इसीलिए इसको चूज किया गया एक्सपेरिमेंट के लिए। Fourth is differentiable male and female sexes, इसके अंदर क्या देखा जाता है कि मेल और फीमेल जो, अ, पेरेंट्स हैं उनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं अपने एक्सपेरिमेंट के लिए। अगर क्रॉस करवाई, सपोज करो आपको ये नहीं पता कि मेल कौन सा है फीमेल कौन सा है, मतलब मेल और फीमेल के कैरेक्टर्स आप लोगों को नहीं पता, इससे क्रॉस करवाई प्रोजेनी मिली, ठीक है। अब ये प्रोजेनी कैसे एक्ट करेगी, ये एक्ट करेगी एज अ पेरेंट। ये बात मैं आगे करवाऊंगी कि 50% मेल कर, मेल पेरेंट के करेक्टर्स मिलते हैं, 50% जो है फीमेल के मिलते हैं, मतलब 50% क्रोमोसोम मेल पेरेंट से होगा, 50% फीमेल पेरेंट से होगा। अब ये प्रोजेनी पेरेंट की तरह काम करेगी, ये आगे प्रोजेनीज बनाएगी, आगे भी इसको प्रोड्यूस करना है, प्रोजेनीज बनानी है, तो क्या है मेल पेरेंट्स के बीच में और फीमेल पेरेंट्स के बीच में इजीली ये डिफ्रेंशिएबल होते हैं, ठीक है। Hereditary variations are of different types. Variations की बात की थी मैंने, variations का मतलब होता है चेंजेस आना, हेरिडिटी का मतलब होता है जब करेक्टर्स का पास होना from one generation to another generation, तो जो प्रोड्यूस हुआ है, जो प्रोजेनी बनी है, वो variations को शो करेंगी, अपने पेरेंट्स से समवॉट सिमिलर होंगी बट कंप्लीटली सिमिलर नहीं होंगी, variations को शो करेंगी।
अब देखो क्रॉसिंग हुई थी वो किसके बीच में हुई थी?
White eyes yellow bodied female, white eyes, white colour की आईज है, ये फीमेल है और येलो बॉडी है, ये फीमेल शो कर रही है, female fruit fly. Red eyes, red eyes and brown body, ये ब्राउन बॉडी है इसकी, ये मेल कैरेक्टर्स को शो कर रहे हैं, मेल एंड फीमेल। इनके बीच में क्रॉसिंग करवाई तो हमने क्या देखा, एक्सपेरिमेंट चला, इनके बीच में क्रॉसिंग करवाई तो उसके बाद में टी एच मॉर्गन ने क्या ऑब्जर्व किया, उन्होंने ऑब्जर्व किया कि डेविएशन मिल रहा है from ratio nine ratio three ratio three ratio one. Di hybrid cross जब मैंने आप लोगों को बताया था तो मैंने ये चीज भी समझाई थी, एफ टू जनरेशन में जो रेशियो मिलता है वो मिलता है nine ratio three ratio three ratio one. मैं यहाँ लिखती हूँ इसको nine ratio three ratio three ratio one, ये मिलता है डाई हाइब्रिड क्रॉस में। लेकिन जब हमने इसकी क्रॉसिंग करवाई और हमने एफ टू जनरेशन को ऑब्जर्व किया तो हमें ये रेशियो नहीं मिला, ठीक है, टी एच मॉर्गन को ये रेशियो नहीं मिला, ये डेविएट कर रहा है फ्रॉम डाई हाइब्रिड क्रॉस रिजल्ट्स, ठीक है। He observe the two genes didn't segregate independently of each other. जो दो जीन्स थी वो सेग्रीगेट नहीं हो रही हैं, वो सेपरेट नहीं हो रही हैं इंडिपेंडेंटली। जबकि मैंने लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असोर्टमेंट में आपको ये चीज समझाई थी कि सेपरेशन होता है जो कि बिल्कुल इंडिपेंडेंट चलता है, ठीक है। यहाँ पे ये जो क्राइटेरिया था यहाँ पे ये गलत प्रूफ हो गया है। उन्होंने ऑब्जर्व किया टी एच मॉर्गन ने कि जो दो जीन्स हैं वो सेग्रीगेट नहीं होती इंडिपेंडेंटली फ्रॉम ईच अदर। अगर सेपरेट नहीं हो पा रही है तो कहीं ना कहीं उनके बीच में लिंकेज शो हो रही है, ठीक है। ये श-, ये सेग्रीगेट नहीं कर पा रही है, इसके पीछे का क्या रीजन है? इसके पीछे का, अ, रीजन है लिंकेज, राइट, लिंकेज। अब देखो, Morgan and his group knew that the genes were located on X chromosome. जो जीन्स हैं जो सेपरेट नहीं हो पा रही हैं वो कहाँ पे प्रेजेंट होती हैं? वो एक्स क्रोमोसोम पे प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। डाई हाइब्रिड क्रॉस करवाया, मैंने आप लोगों को बताया डेविएशन मिली थी, ठीक है। अब देखो डाई हाइब्रिड क्रॉस करवाने के बाद में और नई चीजें क्या मिली, पेरेंटल जीन्स जो कॉम्बिनेशंस हमें मिले वो ज्यादा थे, पेरेंटल जीन कॉम्बिनेशन जो मिले थे वो ज्यादा थे, नॉन पेरेंटल जीन कॉम्बिनेशन जो थे वो बहुत कम थे।
अब हम देखते हैं इसको क्रॉस से कि क्रॉस करने के बाद में क्या रिजल्ट्स मिलते हैं जो कि लिंकेज को शो कर रहे हैं। आप लोग सब जानते हो result of dihybrid cross conducted by Morgan क्या था, उसमें nine ratio three ratio three ratio one का हमें कॉम्बिनेशन मिला था।
पीछे वाली स्लाइड में मैंने आपको क्या समझाया था, nine ratio three ratio three ratio one का कॉम्बिनेशन मिला था, डाई हाइब्रिड क्रॉस कंडक्ट किया था तब, लेकिन यहाँ पे डेविएशन शो कर रहा है लिंकेज में, ठीक है। इस बात को यहाँ पे आप लोग अच्छे से समझो इस फिगर से। देखो क्या था, यहाँ पे क्रॉस हुआ है, cross A cross B, cross A हुआ है डब्ल्यू और, अ, वाई के बीच में, और यहाँ पे ये वाइल्ड टाइप वाला भी है और क्रॉस बी है, उसमें वाइल्ड टाइप है और डब्ल्यू और एम है। ये देखो क्या है वाइल्ड टाइप, मैं समझाती हूँ यहाँ से आप लोगों को, और ये जो पॉजिटिव पॉजिटिव साइन है ये भी दिखा एक बार यहाँ पे समझाती हूँ। देखो डब्ल्यू प्लस वाई प्लस ये क्या शो करते हैं, ये है वाइल्ड टाइप के, वाइल्ड टाइप जो कि क्या है, जो कि डोमिनेंट है, डोमिनेंट, ठीक है। जहां पे भी आप लोगों को ऐसे दिख जाता है इसका मतलब ये है ये डोमिनेंट है और ये वाइल्ड टाइप को शो कर रहे हैं। वाइल्ड का मतलब क्या होता है, जो नॉर्मली अपने सराउंडिंग में नेचर में नॉर्मली प्रेजेंट हो, नॉर्मली जो प्रेजेंट होती है उनको वाइल्ड टाइप बोला जाता है। इनको लैब्स में प्रोड्यूस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है, नॉर्मल फॉर्म। अब इससे समझो आप लोग क्या होता है, ये क्रॉस से वाई डब्ल्यू का वाइल्ड टाइप के साथ में करवाया, एफ वन जनरेशन मिली, ठीक है। वाइल्ड में आप लोगों को बता चुकी हूँ क्या होता है। इधर देखा वाइल्ड और वाइट मिनिएचर, मिनिएचर मतलब जो छोटी-छोटी फ्रूट फ्लाइज होती हैं, ठीक है, मिनिएचर के साथ में करवा के देखा तो हमें क्या मिला। इसमें मेन एक चीज़ जो याद रखने की है लिंकेज में वो ये है कि पेरेंटल और नॉन पेरेंटल टाइप के कॉम्बिनेशंस कितने परसेंट मिल रहे हैं हमें क्रॉस वन से और क्रॉस सेकंड से, क्रॉस ए से और क्रॉस बी से, ठीक है। ये देखो यहाँ पे पेरेंटल टाइप के हमें मिल रहे हैं 98.7%, जबकि रिकॉम्बिनेंट मिल रहे हैं ओनली 1.3%। क्रॉस बी में देखा गया पेरेंटल टाइप मिल रहा है 62.8% और रिकॉम्बिनेंट मिल रहा है 37.2%। अब इस चीज़ से आप लोग समझो जो पेरेंटल कॉम्बिनेशंस हैं, पेरेंटल कॉम्बिनेशंस हैं उसमें लिंकेज ज़्यादा देखी गई है, उसमें लिंकेज ज़्यादा देखी गई है, ठीक है। जो नॉन पेरेंटल है, नॉन पेरेंटल, नॉन पेरेंटल से क्या मतलब होता है, नए कॉम्बिनेशंस जो मिले हैं, नॉन पेरेंटल को बोल सकते हो न्यू कॉम्बिनेशंस, न्यू कॉम्बिनेशंस, ठीक है। वो उसमें लिंकेज बहुत कम देखने को मिल रही है, लिंकेज इनके अंदर बहुत कम देखने को मिलती है, ठीक है। ये कंसेप्ट आप लोगों को अच्छे से समझ में आया। ये जो क्रॉसिंग करवाई है मैंने उससे, उसके बाद में फिर जो लिंकेज शो किया है कि कितना परसेंट किसके अंदर मिल रहा है। अब देखते हैं पॉलीजेनिक inheritance क्या होता है। पॉलीजेनिक inheritance, पॉली का मतलब होता है मैनी, inheritance का मतलब क्या होता है? करेक्टर्स का पास होना from one generation to another generation, ठीक है। ट्रेट्स या फिर characters generally controlled by three और मोर जीन्स। कोई भी जो पर्टिकुलर करेक्टर या फिर पर्टिकुलर ट्रेट अगर वो कंट्रोल हो रहा है बाय थ्री और मोर जीन्स, उसको बोलेंगे पॉलीजेनिक inheritance. ये इन्फ्लुएंस होता है बाय द एनवायरनमेंट, मतलब इन्वायरमेंटल फैक्टर्स से ये इन्फ्लुएंस हो जाता है। इसका एग्जाम्पल है ह्यूमन स्किन कलर। आप लोग सब जानते हो किसी का जो कॉम्प्लेक्शन है वो वाइट होता है, किसी का कॉम्प्लेक्शन डार्क होता है, किसी की intermedate टोन मिलती है। देखो क्या है डोमिनेंट जो फैक्टर्स हैं यहाँ पे, एक मिनट रुके आप, देखो डोमिनेंट है कौन से, कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी, ये डोमिनेंसी को शो कर रहे हैं। रेसेसिव जो है, रेसेसिव ये है small A, small B and small C, ठीक है। अब इनके बीच में कॉम्बिनेशंस बनाए हैं तो उसमें क्या देखा गया है, जीनोटाइप में अगर मिलता है combination capital A capital A, capital B capital B, capital C capital C, तो डार्केस्ट स्किन, ठीक है, डार्केस्ट स्किन टोन देखी गई है। अगर जो स्मॉल लेटर्स वाले हैं उनके कॉम्बिनेशंस मिल रहे हैं तो क्या है, लाइटेस्ट स्किन कलर, और इनके बीच में कहीं मिल रहा है तो है intermedate, ठीक है। आपने क्या किया, पॉलीजेनिक inheritance को समझने के लिए एक पर्टिकुलर करेक्टर्स है, तीन या तीन से ज़्यादा जीन्स उसको कंट्रोल कर रहे हैं, जैसे कि ह्यूमन स्किन कलर। अब जो कैपिटल वाले हैं वो डोमिनेंट हैं और जो स्मॉल वाले हैं वो रेसेसिव हैं। अगर डोमिनेंट के फैक्टर्स हमें मिल रहे हैं सारे, डोमिनेंट के हमें सारे कॉम्बिनेशंस मिल रहे हैं तो क्या होगा, डार्केस्ट टोन होगी, और अगर रेसेसिव के मिल रहे हैं तो लाइटेस्ट होगी, ठीक है। अब हम समझते हैं प्लियोट्रॉपी क्या होता है, ठीक है। प्लियोट्रॉपी, देखो प्लियो का मतलब होता है मैनी वेज, मैनी वेज। इसको डेफिनेशन से समझो, it is defined as the expression of multiple traits, multiple traits का एक्सप्रेशन होना बाय अ सिंगल जीन। देखो क्या है, सिंगल जीन है, यहाँ पे देखो आप लोग सिंगल जीन है, क्रोमोसोम के अंदर ये क्या है, ये क्रोमोसोम है, ये है जीन। इसका मल्टीपल ट्रेट्स, अ, शो कराना, प्लियोट्रोपिक कंडीशन इसके अंदर आ गई। इसमें क्या हुआ, इसमें आप मल्टीपल ट्रेट्स देख पा रहे हो, trait A, trait B and trait C, ठीक है। एग्जाम्पल क्या है, फिनाइल कीटोनूरिया। ये एक टाइप की डिजीज होती है जो कि कैसे होती है, म्यूटेशन से होती है। म्यूटेशन का मतलब होता है सडन चेंज होना in the DNA sequence. DNA की सीक्वेंस में चेंज हुआ, ठीक है, इसके अंदर कोई भी चेंज हुआ उससे म्यूटेशन हो गया, म्यूटेशन होने के बाद में ये डिजीज डेवलप हो गई, ठीक है। इसमें क्या होता है, gene that code for the enzyme phenylalanine hydroxylase. ये देखो ये जीन है, ये एक एंजाइम के लिए कोड कर रही है। एंजाइम का नाम है फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सीलेज, जो कि क्या करेगा, ये करेगा फिनाइल एलेनिन को ब्रेक डाउन, फिनाइल एलेनिन को ब्रेक डाउन करेगा, ठीक है, उसको तोड़ देगा, ब्रेक डाउन कर देगा। अगर अब ये डेवलप हो गई फिनाइल कीटोनूरिया, कोई डिजीज डेवलप हो गई, जिस भी पर्सन को ये डिजीज डेवलप होगी उसकी बॉडी में फिनाइल एलेनिन की अमाउंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि ब्रेक डाउन नहीं हो पाएगा, ठीक है। ये था प्लियोट्रोपी। अब देखो सेक्स डिटर्मिनेशन। सेक्स डिटर्मिनेशन को पढ़ने से पहले आप लोगों को ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये जो है किसने निकाला, ये कंसेप्ट किसने निकाला सेक्स डिटर्मिनेशन का। Cytological observations made in a number of insects led to the development of concept. Cytological का मतलब क्या होता है? क्रोमोसोम्स की स्टडी करना, ठीक है। साइटोलॉजी मतलब क्रोमोसोम्स। जब क्रोमोसोम का देखा कि कितने नंबर हैं, कितने पेयर्स होते हैं, तो ये दिखा, देखा गया कि सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे कर सकते हैं हम क्रोमोसोम्स की हेल्प से। ये करा कार्ल हेनरिच हेंकिंग ने। देखो इसमें क्या होता है, nuclear structure all through spermatogenesis in a few insect. इन्होंने ऑब्जर्व किया जब स्पर्मेटोजेनेसिस होता है, स्पर्म्स बनते हैं, तो क्या होता है, 50% जो है उसमें पेरेंटल करेक्टर्स होते हैं, मतलब 50% पेरेंटल क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है। उन्होंने ऑब्जर्व किया 50% स्पर्म्स रिसीव दिस स्ट्रक्चर। कौन सा स्ट्रक्चर? न्यूक्लियर स्ट्रक्चर, ठीक है। अब देखो ये आपको पता है एक्स क्रोमो, एक्स बॉडीज बोलते हैं उनको, whereas other 50 sperms don't receive nuclear structure. Parental जो क्रोमोसोम है उसमें से 50%, अ, स्पर्म्स में होंगे और 50% नहीं होंगे। अब आगे इस चीज़ को समझो क्या है। क्रोमोसोम्स दो टाइप के होते हैं, sex chromosome and autosomes. Sex chromosome से आप लोग समझ पा रहे हो कि डिटरमाइन करता है सेक्स ऑफ एन इंडिविजुअल। कोई भी इंडिविजुअल का सेक्स क्या है, वो मेल है या वो फीमेल है, वो कौन डिटरमाइन करेगा? सेक्स क्रोमोसोम्स, ठीक है। ऑटोसोम्स का मतलब होता है other than sex chromosome. Sex chromosome को छोड़ के जो भी क्रोमोसोम्स होते हैं उनको बोलते हैं ऑटोसोम्स। अब देखो, in case of insects the mechanism of sex determination is of X O type. कौन सा मैकेनिज्म होता है इसमें सेक्स डिटर्मिनेशन का? एक्स ओ टाइप का। एग्स होते हैं, स्पर्म्स होते हैं। एक्स क्रोमोसोम कैसे होते हैं? फीमेल में एग्स में सारे एक्स क्रोमोसोम होते हैं, जबकि जो स्पर्म्स हैं मतलब जो मेल हैं उसमें क्या होता है, कुछ एक्स हो, कुछ में एक्स होते हैं और कुछ में नहीं होते हैं, ठीक है। फीमेल में सारे एक्स होंगे, जबकि मेल जो होगा, स्पर्म्स होगा, उसमें कुछ एक्स होते हैं, कुछ एक्स नहीं होते हैं। अब इस चीज़ को अच्छे से समझो। देखो क्या था, एग था, स्पर्म था, इनके बीच में फर्टिलाइजेशन हुआ, फ्यूजन हुआ, ठीक है, इनके बीच में फ्यूजन हुआ। उसके बाद में क्या होगा, हैविंग एन एक्स क्रोमोसोम, अगर एक्स क्रोमोसोम होगा तो वो फीमेल बन जाएगी, बिकम फीमेल, और अगर एक्स क्रोमोसोम नहीं होगा तो वो मेल बन जाएगा, बिकम मेल, ठीक है। तो सारी कहानी किसकी है यहाँ पे, सारी कहानी है एक्स क्रोमोसोम की, ठीक है। अब देखो ग्रासहोपर के केस में, ये देखो X O type of sex determination, इसमें क्या होता है, मेल्स होते हैं एंड फीमेल्स होते हैं। मेल्स में क्या होता है, only one X chromosome besides the autosome, autosomes हैं, ऑटोसोम्स हैं प्लस में वन एक्स क्रोमोसोम है, जबकि फीमेल्स के केस में क्या है, पेयर ऑफ एक्स क्रोमोसोम है, मतलब ऑटोसोम्स तो है ही है, ऑटोसोम्स प्लस में पेयर ऑफ एक्स क्रोमोसोम, ये है फीमेल, ठीक है। ये कंसेप्ट समझ में आया आप लोगों को। अब हम देखते हैं मेल हेट्रोगैमिटी क्या होता है एंड फीमेल हेट्रोगैमिटी क्या होता है। मेल हेट्रोगैमिटी, हेट्रो का मतलब आप लोगों को पता है क्या होता है, डिफरेंट, डिफरेंट। होमो का मतलब होता है सेम, जबकि हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट। मेल के केस में क्या होता है, जब मेल प्रोड्यूस करता है two different types of gametes, दो डिफरेंट टाइप के गैमीट्स बनाएगा, उस सिचुएशन को मेल हेट्रोगैमिटी बोलते हैं। ह्यूमंस के केस में एक एक्स है, दूसरा वाई है, दोनों कैसे हैं, डिफरेंट हैं। ग्रासहोपर के केस में देखो एक्स एंड ओ दोनों डिफरेंट हैं, और तीसरा है ड्रोसोफिला, इसमें भी एक्स एंड वाई, ये भी बिल्कुल डिफरेंट है। अब फीमेल की बात करें, वही सेम है, हेटेरो का मतलब क्या होता है, डिफरेंट, ठीक है, जब डिफरेंट गैमीट्स प्रोड्यूस करती है फीमेल। अब देखो when female produce two different kind of gametes, the situation is known as female heterogamety. इसमें देखो बर्ड्स का एग्जाम्पल लेके देखते हैं, बर्ड में क्या होता है, यहाँ पे देखो Z and W, इसमें ये कॉम्बिनेशन मिलता है Z and W दोनों डिफरेंट है, ये होगा फीमेल, जबकि यहाँ पे मेल के केस में Z Z, ये होगा मेल। तो आप लोगों को पता तो चल ही गया फीमेल के केस में दोनों डिफरेंट होते हैं, ठीक है। अब देखो sex determination in humans, humans के अंदर सेक्स डिटर्मिनेशन कैसे करते हैं। देखो आप लोगों को पता है, मैंने अभी पीछे बताया, इसके अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ गैमीट्स बनते हैं। एक एक्स होता है, दूसरा वाई होता है। एक्स वाई टाइप का होता है ये सेक्स डिटर्मिनेशन, ठीक है। इसमें 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम होते हैं, जिसमें से 22 पेयर्स जो होते हैं वो ऑटोसोम्स होते हैं। ये क्या होंगे? ऑटोसोम्स होंगे, ऑटोसोम्स, ठीक है। जबकि जो एक पेयर बचेगा, ठीक है, वो क्या होगा? वो बनाएगा मेल और फीमेल में स्पर्म्स एंड ओवम। देखो क्या है, आपको पता है स्पर्मेटोजेनेसिस में स्पर्म्स बनते हैं, उसमें क्या होता है, 50% एक्स क्रोमोसोम होता है और 50% वाई क्रोमोसोम होता है। ये मेल्स के अंदर होता है। फीमेल्स के अंदर क्या होता है, pair of X chromosome present होते हैं, ठीक है, एक ही टाइप का मिलता है, पेयर ऑफ एक्स क्रोमोसोम। देखो क्या था, अपने पास में twenty two, 23 पेयर थे, जिसमें से 22 पेयर्स कैसे हैं, ऑटोसोम्स हैं। वन जो बचा हुआ है वो क्या बना देगा, वो बनाएगा स्पर्म, या तो बनाएगा वो स्पर्म या फिर क्या बनाएगा, वो बनाएगा ओवम, ठीक है। अब देखो स्पर्म में भी क्या होता है, 50% जो है वो एक्स होगा और 50% जो है वो वाई होगा, लेकिन ओवम, ओवम के केस में 100% कैसा होगा, एक्स, ठीक है, 100% कैसा होगा, एक्स होगा, ओनली सिंगल टाइप का होगा। अब देखो अगर मेल बन रही है, अगर मेल बन रहा है, बन रही नहीं है, बन रहा है, तो क्या होगा उसमें एक्स और वाई कॉम्बिनेशन से हमें मिलेगा एक्स और वाई। और अगर फीमेल प्रोड्यूस हो रही है उसमें क्या होगा, X X, pair of X chromosome situation आती है, तो वो फीमेल बेबी प्रोड्यूस करती है। और अगर एक्स वाई कॉम्बिनेशन बनता है तो ये बनेगा मेल, ठीक है, ये बनेगा फीमेल, ठीक है। अब देखो क्या है sex determination in honey bee. Honey bee के केस में सेक्स डिटर्मिनेशन को देखते हैं। Honey bee shows haplodiploid method, haplodiploid method को शो करता है हनी बी के केस में। कैसे? हैप्लॉइड का मतलब क्या होता है, सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम, जबकि डिप्लॉइड का मतलब होता है double set of chromosome, right. Male develop कैसे होता है, मेल का development from unfertilised egg. Unfertilised egg से मेल बनेगा जो कि हैप्लॉइड होगा। फीमेल कैसे डेवलप होती है, फर्टिलाइज्ड एग से फीमेल बनेगी जो कि कैसी होगी, डिप्लॉइड होगी। देखो ये है मेल, ये है फीमेल, ठीक है, ये है मेल, ये बना है। अगर मेल बना है तो वो कैसे बनेगा, ये भी बनेगा एग से, पर वहां पे फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, वहां पे पार्थेनोजेनेसिस होगा। पार्थेनोजेनेसिस का मतलब होता है फर्टिलाइजेशन नहीं होना। ये किससे बनेगा, ये बनेगा पार्थेनोजेनेसिस से, पार्थेनोजेनेसिस। जबकि ये कैसे बनेगी? ये बनेगी फर्टिलाइजेशन से, फर्टिलाइजेशन, ठीक है, फर्टिलाइजेशन से बनी। अब फर्टिलाइजेशन से बनने के बाद में दो टाइप की हनी भी प्रोड्यूस होती है, एक होती है क्वीन, दूसरी होती है वर्कर। देखो यहां से देखो, वर्कर, ड्रोन एंड क्वीन। जो मैंने बताया पार्थेनोजेनेसिस से बनता है मेल, उसको बोलते हैं ड्रोन। ये बनेगा मेल जो कि पार्थेनोजेनेसिस से बनता है। ये बनती है एग से फर्टिलाइजेशन के बाद में, ये है वर्कर और दूसरी है क्वीन। अब इस प्रोसेस को समझो जाके, क्या है पेरेंट्स। देखो पेरेंट्स में फीमेल और मेल, मैंने बताया फीमेल जो है वो डिप्लॉयड होती है। डिप्लॉयड का मतलब कैसे होता है? Double set of chromosomes. Male में सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम मतलब 16, ठीक है। अब इसमें देखो मियोसिस हुआ, गैमीट्स बने 16 16, इसमें फर्टिलाइजेशन हुआ, फर्टिलाइजेशन के बाद में फीमेल बन गई, फीमेल में क्वीन भी बन सकती है, वर्कर भी बन सकती है। अब मेल का केस समझो, माइटोसिस हुआ, स्पर्म्स बनेंगे, बनेंगे, ठीक है, स्पर्म्स बनेंगे माइटोसिस होके। उसके बाद में क्या हुआ, पार्थेनोजेनेसिस हुआ है। पार्थेनोजेनेसिस होने के बाद में मेल प्रोड्यूस हुए हैं जो कि ड्रोन कहलाएंगे, ठीक है। अब आप लोगों को ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लगेगा कि ठीक है एक ड्रोन बन गया, दूसरा वर्कर बन गई, जो फीमेल थी वो वर्कर बन गई, क्वीन बन गई, लेकिन ये कैसे पता लगेगा कि कौन सी वर्कर है और कौन सी क्वीन है। वर्कर जो है वैसे तो देखो देखने से पता चल रही है पिद्दी सी है, अपना क्वीन जो है ये बिल्कुल मेंटेन्ड है, ठीक है। ये क्या करती है, ये क्वीन को लाइफ टाइम नरिशमेंट देती है, उसको फूड प्रोवाइड करती है, लाइफ टाइम ये इसको खाना देती है। अब एक चीज़ और जो बहुत important है वो ये है, यही आगे ब्रीड कर सकती है, मतलब जो बेबीज प्रोड्यूस करने का काम है, जो आगे प्रोजेनीज बनाने का काम है, वो क्वीन ही कर सकती है, वो वर्कर नहीं कर सकती है, ठीक है। अब देखो इस चीज़ को, मैंने बताया था फीमेल होने के बाद में क्वीन बना और वर्कर बनी, ये कंसेप्ट क्लियर हुआ। ये दोनों कैसी होंगी, ये दोनों डिप्लॉयड होंगी। आप लोग ये मत समझना कि एक ब्रीड कर पा रही है और एक नहीं कर पा रही तो उनका सेट ऑफ क्रोमोसोम डिफरेंट होगा। ये दोनों कैसी होंगी, ये होंगे डिप्लॉयड, ठीक है। और ये कैसे होंगे, ये होंगे हैप्लॉइड ड्रोन। ओके गाइस, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, कल मिलेंगे। गाइस अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। अगर आप लोगों को कुछ भी डाउट्स आते हैं, क्वायरीज आती हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ओके गाइस, कल मिलते हैं, बाय।